गेल की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट कर दी गई है। Gas authority of India limited की तरफ से 2023 की रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन अभी आउट कर दी गई है। इसमें फ्रेशर्स वाले एलिजिबल होंगे, परमानेंट जॉब्स आपको मिलने वाली होगी। ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। Executive Trainee की पोस्ट है, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होंगे जरूर से इसमें अप्लाई कीजिएगा। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखते रहिए। लाइक नहीं किया जरूर से एक लाइक कर दीजिए और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप लोग सर्च करके लीजिएगा या डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया उस लिंक पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग आ जाओगे। मैं यहाँ पर वो जो पीडीएफ है डाल दूंगा, यहाँ से आप लोग उसको देख करके डाउनलोड कर पाएंगे। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। गेल इंडिया लिमिटेड, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अंडरटेकिंग में आता है और इसमें अभी वैकेंसी आउट कर दी गई है 2023 के लिए। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे ये महारत्ना पीएसयू है, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं इसमें अप्लाई कर सकते हैं। प्रत्येक साल इसके तरफ से वैकेंसी आती है। इस बार भी वैकेंसी जो 2023 की गेट का एग्जाम्स होने वाली है उसका, उसके लिए ये वैकेंसी आउट की गई है। यानी कि अभी GATE 2023 का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट ही हुआ है। जो लोग GATE 2023 में अपियर होना चाहते हैं वो लोग ज़रूर से फॉर्म फिल कर सकते हैं और इसमें जो भी आप मार्क स्कोर करोगे उसके आधार पर आपको इसमें जॉब मिलने वाली है। इसमें किसके किसके ब्रांच के लिए इसमें वैकेंसी निकली है तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे Executive Trainee ईटी, आपका ब्रांच जो है केमिकल, सिविल और उसके बाद आपको टीसी और टीएम और बीआईएस के पोस्ट पे आपका इसमें जीएटी GATE 2023 के मार्क्स के आधार पर आपका इसमें जॉब मिलने वाली है। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा ब्रांच, ये सभी पोस्ट का नाम है और यहाँ पर आपको ब्रांच दिख जाएगा केमिकल, सिविल, उसके बाद आपका electronics and communication engineering, computer science and information technology. इस बार जो है 2023 में मैकेनिकल वालों के लिए कोई वैकेंसी नहीं है, सभी साल रहती है। इस बार मैकेनिकल वालों के लिए कोई वैकेंसी नहीं दी गई है। ये सभी ब्रांच से अगर आप लोग बी बी टेक किए हैं और गेट में अपियर होंगे तो जो भी आप मार्क स्कोर करोगे उसके आधार पर आपको इसमें डायरेक्टली जॉब मिलने वाली है। इसका जो डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट है वो भी आउट कर दिया गया है। आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे गेल इंडिया लिमिटेड का career opportunity as executive trainee के पोस्ट पे इसमें आप लोग जॉब ले सकते हो। इसमें अभी सभी कुछ डिटेल्स में आउट कर दिया गया है, लेकिन ये अभी आउट नहीं किया गया है कि कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी इसमें आउट की गई है। वो जब आप लोग का गेट का जो एग्जाम्स है वो कंप्लीट हो जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अभी इसका डेट भी नहीं दिया गया है। यहाँ पर आप लोग अगर इसका मिनिमम एसेंशियल क्वालिफिकेशन अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ से देख सकते हैं मिनिमम 65% मार्क होने चाहिए आपका ये सभी ब्रांच में। ये सभी ब्रांच से अगर आप लोग कर रखे हैं बी बी टेक तो अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें कि जो आपका लीडिंग ब्रांच है वो भी है और आपका जो सब ब्रांच है वो भी है। तो यहाँ पर आप लोग उसको देख सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो आपका जो एज है वो 26 इयर्स होने चाहिए, अपर एज लिमिट है आपका ज़्यादा से ज़्यादा 26 होने चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए। 15 मार्च 2023 के अनुसार से ये एज कैलकुलेट किया जाएगा और आपको रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा अलग अलग कैटेगरी के अनुसार से, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं उन लोगों को यहाँ पर आप लोगों को selection process and how to apply का यहाँ पर डिटेल्स दिया गया है कि आपको पहले गेट के एग्जाम्स में अप्लाई करने के लिए जाइए, वहाँ उसका एग्जाम्स दीजिए, उसके एग्जाम्स में अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हो तो उसी के आधार पर आपका इसमें जॉब मिलने वाली है। तो GATE 2023।
बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है इस वैकेंसी के लिए। तो आप लोग ज़रूर से GATE 23 का जो आप लोग फॉर्म भर सकते हैं और उसका प्रिपरेशन कर सकते हैं, अच्छा मार्क ला सकते हैं, लाइए, तब आपको इसमें जॉब आसानी से मिल जाएगी। इसमें सभी कुछ डिटेल्स में दिया गया है, तो आप लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। जब इसका गेट का जो है वो ऑनलाइन अप्लाई जब तब स्टार्ट होगा जब गेट का रिजल्ट आ जाएगा। इसमें आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि ये वैकेंसी का एप्लीकेशन डेट कब रखा गया है। तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे candidate will be required to apply online through GAIL website only indicating their GATE 23 registration number. Other means mode of applicable shall be the relevant link will be made available. इसके वेबसाइट पे 14 फरवरी 2023 से लेकर के 15 मार्च 2023 के बीच में इसका टेंटेटिव डेट दिया गया है कि इस डेट में हम इस जो वैकेंसी का फॉर्म फिल करवाएंगे जब GATE 23 का रिजल्ट आ जाएगा तब। गेट का जो शेड्यूल है आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे। GATE 23 का जो इसमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो 30 अगस्त से स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट जो है वो 30 सितंबर 2022 है। तो इस डेट के बीच में आप लोग जो गेट का फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं और जो इसका गेल का जो फॉर्म है वो 14 फरवरी 2023 से लेकर के फिफ्टींथ ऑफ मार्च 2023 के बीच में आप लोग इसका फॉर्म फिल कर पाओगे। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इसी तरह के जॉब्स अपडेट और नोटिफिकेशन की अपडेट पाने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और अच्छा लगा हो तो ज़रूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।